हेलो फ्रेंट्स मैं सुरेश्वदेशी आज का वीडियो बेज़े है गंगा रिवर बेसिन गंगा रिवर जो कि भारत में मा के रूप में पूजी जाती है तो उसे के बारे में हम जानते हैं तो इसका नाम गंगा नहीं है यह दो स्मॉल रिवर्स के रूप में या स्ट्रीम्स के रूप में फ्लो करके आती है तो पहला जो स्ट्रीम है या रिवर है वो भागीरती भागीरती गुरुमुख केव से फ्लो करती है और जो गलेसियर है वहाँ पर वो गंगोतरी गलेसियर यह इमेज आप देख सकते हैं यह गंगोतरी गलेसियर की है आगे आप देखेंगे दूसरी जो रिवर है वो है अलक नंदा जोकी अलकापुरी गलेसियर से ओरिजिन कर रही है यह आप जो है अलकापुरी गलेसियर का इमेज देख सकते हैं यह दोनों रिवर्स देव प्रियाग में आकर के सब्सक्राइब करती हैं मिलती हैं मर्ज करती है और वहीं से इसका नाम गंगा हो जाता है कि फ्लॉइंग तुर्व दस्नो क्लाइड वेली उसके बाद में यह बिल्कुल बर्फ से डखी हुई घाटी वेली से होते हुए फ्लो करती है प्लेंज में हरिद्वार में आके यह प्लेंज एरिया है जो इंडियन प्लेंज है Northern Plane वहाँ इमर्ज करती है और यहां इसका जो इस्पीड वो स्व जाता है आफ्र फ्लॉइंग थुरू देफ्रेंट स्तेट्स यह उत्राकंड उत्रपरदेश बिहार इन वेस्ट बंगोल इन स्टेट्स में फ्लो करती हुई यह साउथ-ईस्ट की तरफ आती है और फरक का जो वेस्ट बंगोल में हैं वहाँ पर यह बंगलादेश में एंटर कर लीती है अपि इसका स्पेक्टेकॉलर व्यू देख सकते हैं इसमें मैप में हम देखते हैं तो गंगा यहां गंगोत्री ग्लेशियर जो कि उत्राखंड में है उत्राखंड से यह फ्लो करती हुई यहां से पूरा उत्रप्रदेश बिहार बिहार के बाद बेस्ट बंगो लोती हुई यह फरक का यहां फरक का से बंगलादेश में एंटर कर जाती गंगा इसकी टोटल जो लेंथ है वो है 2500 किलोमीटर इसकी ट्रिब्यूटरी है उनका नंबर लार्जेस्ट है इंडिया में इंपोर्टेंट ट्रिब्यूटरी जो इस रिवर की है वो है यमुना सोन गागरा कोशी और गंड़ अलहाबाद में यम्ना के साथ यह कंफुलेंस कर करती है जब यह यहां से बंगलादेश में एंटर करती है तो यहां इसकी ट्रिब्यूटरी जो है वो कलकता की तरफ कोलकाता की तरफ फ्लो करती है जिसे हुगली के नाम से जाना जाता है दामदर रिवर दूसरी है जो कि इधर से फ्लो करके आती है तो वो दामदर रिवर सुहुगली की एगा सोरो ऑप बेंगोल की ? विकोज ये यह बार-बार अपना कोर्स चेंज करती है एवरी सीज़न में इसके कोर्स में चेंज होता है और फ्लर्ड्स आते है अए फ्लर्ड्स के वज़े से इस टिस्ट्रक्ट्शन जो है वो काफी बड़ा होता है और इसी लिए से सोरो बेंगॉल यानि बंगाल का शोग कहा जाता है दामदर आज मिटिकिटिड दिस हैवो दामदर ने जो है इस हैवो को काफी बड़े लेवल पर बढ़ा दिया गंगा इस नोन अज पदमा गंगा रिवर जो बंगलादेश में एं करती है वहीं से इसका नाम मेघना और उससे आगे जमुना बन जाती है या जमुना इसका नाम हो जाता है लेटरेट फ्लोज एज नंबर ऑफ डिस्ट्रिबूटरीज के रूप में फ्लो करती है और एक एक बहुत बड़ा जो की लार्जेस्ट डेल्टा माना जाता है अल्टिमेटली बेव बेंगोल में मर्च कर जाती है यह स्पेक्टाकुलर व्यू सुंदरबन डेल्टा आप देख सकते हैं यहां से धाका दा कैपिटल बंगलादेश स्टेंट्स ऑन बूधी गंगा जो बंगलादेश की केपिटल वो बूधी गंगा रिवर के बैंक्स पर अधालेश्वरी मेगना हुगली जालंगी यह सब आप देख पा रहे हैं और उसके बाद में माता भंगा बंगलादेश की बात करें तो माता भंगा भैराब कवदाग गराई मदुमती एंड एरियल खार यह सारे रिवर्स जो हैं वो डेल्टा फोर्मेशन में कॉंट्रिब ुसके बाद बंग्लादेश और इंडिया दोनों कंट्रीज इसको प्रोटक्ट करते हैं कंजर्व कर रहे हैं इसके कंजर्वेशन के लिए प्लान बनाए वे हैं और दोनों कंट्रीज का जो पॉर्षन है उनको UNESCO World Heritage Site के रूप में डिकलेर किया गया है इंडिया का 1987 में और बांगलादेश में पॉर्षन है सुन्दर बंडिल्टा का वो जो है 1997 में UNESCO World Heritage Site डिकलेर किया गया है आप यहां इमेज देख सकते हैं यह सुन्दरी बंड जो है सुन्दरी जो ट्री है या मैंग्रोव जो ट्री है उनका इमेज है और दूसरा इमेज यहां आप देख पा रहे हैं यह महात्मा गांधी ब्रीज है जो कि गंगा रिवर के उपर ही बनाया गया है बिहार में पटना और हाजीपूर को जोड़ते हुए कनेक्ट करते हुए फरक्का बैराज गवर्नमेंट ओफ इंडिया ने हुगली रिवर पर एक ब्रीज बैराज भी बनाया और वहां ट्रांस्पोर्टिशन फसेलिटीज डिवलप करने के लिए बैराज और ब्रीज दोनों तयार किये बैराज जो की 1986 में बना था इसकी टोटल लेंथ है 2240 मीटर्स और यह बैराज जो है रेल और रोट दोनों इस पर बनाई वी है रेलवे जो रूट है यहां का यह जो रेलवे ट्रेक है वो इस्टर्न स्टेट जो सेवन सिस्टर्स है उनको कोलकाता से कनेक्ट करता है इसका इंडिया के लिए फिश जो है यहां पर भी सारी पाई जाती है इस एरिया में तो यहां के जो लोकल लोगों का फूड भी हैं इनमें इसकले बेंग्गोल में जो फिश पाई जाती है उनमें है फैदर बैक्स, बॉब, बाब्स, वाकिंग केट फिश, गॉरामिश एन मिल्क फिश जो special characteristic है फिश में वो है रिवर डॉल्फिन गंगेज रिवर डॉल्फिन जिसे गंगेज सूसू भी कहा जाता है या जिसका scientific name है प्लेटेनिस्टा गंगेटिका फ्लेटेनिस्टा गंगेटिका वो एक साइटलेस सेटेशियन है जो की हाई डवलप्र सौनार कैपेबिलिटीज के साथ है और गंगेज ब्रह्मपुतर रिवर बेशिन जो है उसमें अबंडेंटली पाई जाती है बट हुमन एक्टिविटीज एक्टिविटीज के वजह से यह एक्टिविटीज जो हुची है वरतमान में इसकी जो एक्जिस्टेंस से वो खत्रे में है एक बात और बता दू यह भारत का नेशनल एक्वेटिक आनिमल भी गवर्नमेन्ट ओफ इंडिया द्वारा डिकलेर किया गया है इनिमल्स की बात करें तो यहां पर इंडियन पाइथन, पाइजाते हैं सुन्दरबंड दिल्टा के अंदर लगभग 1020 एंडेंजर बेंगोल टाइगर्स जिसका साइन्टिफिक नेम है पैंथेरा टाइगरिस टाइगरिस वो भी सुन्दरबंड में रहता है और आपको पता है इस इस दे नेशनल वाइल अनिमल और नेशनल अनिमल और आपको बेंगोल टाइगर आफ एड्टा टाइड़ टाइगरिस टाइग रिस टाइगरिस टाइगरिस है और विह जह टे बफिगिव दटेख रखेगरिस एचिश कर लुटंअ